नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको बता दें कि भारत और न्यूजीलैंड का दूसरा वनडे मैच खेला जा रहा है। भारतीय टीम के लिए आज का मुकाबला जीतना बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि तीन मैचों की सीरीज में बने रहने के लिए भारतीय टीम को आज का मुकाबला जीतना बहुत ही जरूरी हो गया है। दूसरे वनडे मैच में भारतीय टीम ने कुछ बदलाव भी किए, उनके बारे में भी आपको पूरी जानकारी देंगे। उससे पहले आपसे छोटा सा निवेदन है कि लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाले घंटे के बटन को जरूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो की आपको सबसे पहले सूचना मिल सके। भारतीय टीम भले ही पहला वनडे मैच हारी, लेकिन टीम की बल्लेबाजी काफी मजबूत दिखी है। सीरीज के पहले मैच में गेंदबाजी और फील्डिंग में कमियां उजागर होने के बाद भारतीय cricket टीम अब उनसे उबरकर न्यूजीलैंड के खिलाफ शनिवार को यहां पर दूसरा मैच खेल रही है। ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज में पाँच जीरो से जीतने के बाद भारतीय टीम को तीन वनडे मैचों के पहले मैच में चार विकेट से हार मिली। दोस्तों, हम आपको बता दें कि भारतीय टीम ने वैसे वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक मैच हारने के बाद वापसी करके वनडे सीरीज जीती थी और भारतीय टीम आज भी कुछ ऐसा ही करेगी। चलिए बात कर लेते हैं कि भारतीय टीम में किस प्रकार के बदलाव किए गए हैं। भारतीय टीम ने शुक्रवार को वैकल्पिक अभ्यास सत्र में भाग लिया। NavdeepSaini और shardul thakur दोनों ने गेंदबाजी और बल्लेबाजी की। ठाकुर ट्वेंटी ट्वेंटी मैच में महंगे साबित हुए थे और पहले वनडे में भी कुछ खास नहीं कर सके। भारत उसकी जगह सैनी को उतार सकती है। इसके अलावा टीम में केदार जाधव की भूमिका पर भी सवाल उठ रहे हैं। पहले वनडे में केदार जाधव को एक भी ओवर नहीं दिया गया था, शायद छोटी बाउंड्री की वजह से ऐसा किया गया, लेकिन यहाँ तो मैदान और भी छोटा है। ऐसे में Shivam Dube या ManishPandey को उतारना बेहतर होगा। दोस्तों, मैं आपको बता दें कि शानदार प्रदर्शन के बावजूद KL Rahul को लेकर खुश नहीं है गौतम गंभीर और आकाश चोपड़ा। इस समय KL Rahul शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज में बेहतरीन बल्लेबाजी के साथ साथ विकेट कीपिंग में भी कमाल दिखाने के बाद उन्होंने वनडे सीरीज का आगाज भी बड़ी पारी से किया। उनके फॉर्म में आने से टीम की कई समस्या हल हो चुकी है। ओपनिंग के साथ साथ जरूरत के हिसाब से वह तीसरे से पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। राहुल के इस प्रदर्शन से टीम मैनेजमेंट सहित cricket फैंस काफी खुश हैं, मगर दिग्गज भारतीय cricket गौतम गंभीर और आकाश चोपड़ा राहुल को लेकर खुश नहीं है। गौतम गंभीर और आकाश चोपड़ा का मानना है कि वनडे cricket में राहुल को सिर्फ ओपनिंग करनी चाहिए और उन्हें विकेट कीपिंग नहीं करनी चाहिए। टाइम्स ऑफ India के अनुसार गंभीर ने कहा कि उन्हें लगता है कि राहुल से ओपनिंग न कराने का फैसला गलत है।